नमस्कार, कक्षा आठ एक्सरसाइज तीन पॉइंट एक आज हम शुरू करने जा रहे हैं। बच्चों, यह एक्सरसाइज इस वीडियो के द्वारा शुरू करने से पहले आप मेरा पिछला वीडियो जिसमें हमने वक्र, साधारण वक्र, साधारण बंद वक्र, उत्तल बहुभुज, बहुभुज और अवतल बहुभुज के बारे में बताया था, यह वीडियो आप ज़रूर देखिएगा यूट्यूब पर। आइए अब हम इस प्रश्न को करते हैं। हमें कहा गया है यहाँ पर कुछ आकृतियाँ दी गई हैं। ये देखिए, हमें आठ आकृतियाँ दी हैं। प्रत्येक का वर्गीकरण निम्न आधार पर कीजिए। साधारण वक्र, तो हमें इसमें ढूंढना है कि साधारण वक्र कौन से हैं। यदि आपने मेरा पिछला वीडियो देखा हो तो उसमें हमने बताया था साधारण वक्र वो होते हैं जो एक, जो जब हम वक्र बनाएं तो एक दूसरे को काटते नहीं हैं, क्रॉस नहीं करते। जैसे आठ एक दूसरे को क्रॉस करता है, ऐसे नहीं होने चाहिए। जो बिना क्रॉस किए वक्र होते हैं उन्हें साधारण वक्र कहते हैं। तो आइए इसमें ढूंढे कौन से ऐसे वक्र हैं। देखिए ये, ये एक दूसरे को क्रॉस नहीं करता, ये भी एक दूसरे को क्रॉस नहीं करता, ये भी एक दूसरे को क्रॉस नहीं करता, ये क्रॉस करता है, यहाँ भी कर रहा है, यहाँ भी कर रहा है क्रॉस एक दूसरे को, है ना। ये एक दूसरे को क्रॉस नहीं करता, ये भी एक दूसरे को क्रॉस नहीं करता, ये भी एक दूसरे को क्रॉस नहीं करता, ये एक दूसरे को क्रॉस कर रहे हैं दो अलग अलग बिंदुओं पर। तो इसका मतलब हमारे पास साधारण वक्र कौन से आए, देखिए नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन, सॉरी नंबर तीन नहीं आएगा इसमें, क्योंकि यह साधारण वक्र क्यों नहीं है, क्योंकि इसमें हमें पेन उठाना पड़ेगा। नंबर चार भी नहीं है, नंबर पाँच बिना पेन उठाए बन जाएगा तो पाँच, नंबर छः, नंबर सात, ये भी बिना पेन उठाए बन जाएगा। ठीक है, नंबर आठ क्रॉस कर रहा है इसलिए ये नहीं है। तो साधारण वक्र कौन कौन से हैं, एक, दो, पाँच, छः और सात, एक, दो, पाँच, छः और सात। इसी प्रकार से साधारण बंद वक्र कौन से हैं, साधारण बंद वक्र कौन से होते हैं बच्चों, देखें इस वीडियो में हमने बताया था साधारण बंद वक्र वो हैं जो एक बिंदु से शुरू होकर बिना एक दूसरे को क्रॉस किए उसी बिंदु पर खत्म हो जाए। तो देखिए यह इस बिंदु से शुरू हुआ, बिना एक दूसरे को क्रॉस किए इसी बिंदु पर खत्म हो गया। इसी प्रकार से यह भी एक बिंदु से शुरू हुआ, उसी बिंदु पर खत्म हो गया। यह तो वक्र है ही नहीं, यह भी एक दूसरे को क्रॉस कर रहा है, यह साधारण वक्र है ही नहीं। तो यह एक दूसरे से एक बिंदु से शुरू होगा, उसी बिंदु पर खत्म हो जाएगा। यह भी एक बिंदु से शुरू होगा, उसी बिंदु पर खत्म हो जाएगा। यह भी यहाँ से शुरू होगा और यहीं पर खत्म हो जाएगा। यह वक्र है ही नहीं। तो इसका मतलब जो पहले का उत्तर है वही दूसरे का उत्तर है। एक, दो, पाँच, छः और सात। ठीक है बच्चों, तो साधारण वक्र, जो साधारण वक्रें थी वह सभी साधारण बंद वक्रें भी थी। अब है बहुभुज। बहुभुज क्या है बच्चों? हमने अपने वीडियो में देखा था कि बहुभुज कौन से होते हैं। ऐसी साधारण वक्र जो केवल और केवल रेखा खंडों से बनी हो, जो केवल और केवल रेखा खंडों से बनी हो, उन्हें साधारण वक्र कहा, सॉरी, उन्हें बहुभुज कहा जाता है। तो देखिए हमारे पास साधारण बंद वक्र आई हैं एक, दो, पाँच, छः, सात। बहुभुज भी इनमें से आएंगे। क्या यह बहुभुज है? जी हाँ, यह केवल रेखाखंडों से बना है। नंबर दो, क्या यह बहुभुज है? जी हाँ, यह भी केवल रेखाखंडों से बना है। उसके बाद है नंबर पाँच। नंबर पाँच, क्या यह बहुभुज है? नहीं, क्योंकि यह गोलाकार वक्रों से बना है, यह रेखाखंडों से नहीं बना। नंबर छः, इसमें ये दो रेखाखंड है लेकिन यहाँ पर ये गोल कर्व है, यह भी बहुभुज नहीं है। नंबर सात, यह रेखाखंड है, यह रेखाखंड है, लेकिन यह एक गोल कर्व है, यह भी बहुभुज नहीं है। इसका मतलब बहुभुज कौन से हैं? सिर्फ दो, पहला और दूसरा। इसके बाद अगला है उत्तल बहुभुज। मैं आपको साथ साथ पुरानी शीट दिखा रहा हूं। उत्तल बहुभुज कौन से थे? जिसमें एक भुजा के बाकी बहुभुज सिर्फ एक ही तरफ होता है। एक भुजा ऐसी है तो बाकी बहुभुज इसके सिर्फ इसी तरफ है, दूसरी तरफ कुछ नहीं है। ठीक है, ऐसे बहुभुजों को कहते हैं उत्तल बहुभुज। तो इस वीडियो में हमारे पास, इस क्वेश्चन में हमारे पास बहुभुज सिर्फ दोनों ही हैं, एक और दो, पहला और दूसरा, सिर्फ यही दो बहुभुज हैं। इनमें से कौन सा उत्तल होगा? देखिए, यदि इसकी बात करें, इस भुजा की बात करें, तो कुछ बहुभुज का भाग इस तरफ है, कुछ बहुभुज का भाग इस तरफ है, तो यह उत्तल बहुभुज नहीं है। इसके लिए बाकी बहुभुज इधर, इसके लिए बाकी बहुभुज एक तरफ, इसके लिए बाकी बहुभुज एक तरफ, इस भुजा के लिए बाकी बहुभुज एक तरफ है। इसका मतलब उत्तल बहुभुज है नंबर दो और अवतल बहुभुज है नंबर एक। अवतल बहुभुज कौन सा था? जिसके एक भुजा के थोड़ा सा बहुभुज इधर और थोड़ा सा दूसरी तरफ को भी हो, तो अवतल बहुभुज है नंबर एक। तो इस प्रकार से हमने बच्चों, हमें कुछ आकृतियां, आठ आकृतियां हमें दी थी। हमने इनमें से कौन सी साधारण वक्र हैं, कौन से साधारण बंद वक्र हैं, कौन से बहुभुज हैं, कौन से उत्तल बहुभुज हैं और कौन से अवतल बहुभुज हैं, ये हमने निकाला है। यदि आपको ये कहीं से भी ना समझ आए तो आप कृपया मेरा पिछला वीडियो जिसमें हमने वक्र, साधारण वक्र, साधारण बंद वक्र, बहुभुज, उत्तल बहुभुज, अवतल बहुभुज के बारे में डिटेल में समझाया है, उसको ज़रूर देखिए। उसके बाद यह प्रश्न कीजिए। आशा करता हूँ आपको यह प्रश्न अच्छे से समझ आया होगा। धन्यवाद।